Hello everybody, welcome to my channel Manika कक्षा 10 पाठ 7 साधुवृत्तिं समाचरेत्। इस पाठ का अभ्यास भाग है ये। चलिए प्रथम अभ्यास को देखते हैं। अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि एक पदेन लिखत। नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर एक पदेन यानी एक शब्द में लिखें। प्रच्छन्न भाग्यः कुत्र अवसत? प्रच्छन्न भाग्य कहाँ रहता था? कर्मपुर नामनी नगरे, कर्मपुर नामक नगर में रहता था। प्रच्छन्न भाग्यः कम पापमार्गम त्यक्तुम अकथयत। प्रच्छन्न भाग्य ने किसको पाप का रास्ता त्यागने के लिए कहा? तो वो दुष्ट बुद्धि को कहा था। दुष्ट बुद्धि में लिखेंगे। प्रच्छन्न भाग्यस्य पत्नी कीदृशी आसीत्? प्रच्छन्न भाग्य की पत्नी कैसी थी? बुद्धिमती थी वो। आपदाम तरणिः किमस्ति? विपत्तियों के लिए नाव क्या है? धैर्यम, धैर्य विपत्ति के लिए नाव है। पत्न्याः परामर्शेन सः कस्य क्षेत्रे कार्यं प्रारभत? पत्नी के परामर्श से उसने किसके खेत में काम शुरू किया? कृषकस्य, किसी किसान के खेत में काम शुरू किया। कीदृशः प्रच्छन्न भाग्यः स्वगृहं प्रत्यागच्छत्? कैसा प्रच्छन्न भाग्य अपने घर लौट आया? समुपजात विवेकः यानी विवेक खुला हुआ प्रच्छन्न भाग्य लौट के आया था। सुवर्णपूरितः कलशः कस्य वृक्षस्य मूले स्थितः आसीत्? सोने से भरा हुआ कलश किस पेड़ के नीचे रखा हुआ था? अश्वत्थस्य यानी पीपल के पेड़ के नीचे। अब द्वितीय अभ्यास है अधोलिखितान प्रश्नान पूर्ण वाक्येन उत्तरत। नीचे लिखे हुए प्रश्नों का उत्तर पूरे वाक्य में लिखें। दुष्ट बुद्धि कलशे कम अपश्यत। दुष्ट बुद्धि ने कलश में किसको देखा? दुष्ट बुद्धि ने भयंकरम विषधरम यानी सर्प को देखा था। ये लाल भाग को हम जोड़ेंगे तो क्वेश्चन से आंसर बन जाएगा। दुष्ट बुद्धि कलशम किमर्थम मित्रस्य गृहे अपातयत? दुष्ट बुद्धि ने कलश को क्यों अपने मित्र के घर में फेंक दिया? दुष्ट बुद्धि ने अपने मित्र स्वमित्रम सर्पेण मारयितुम इच्छन यानी अपने मित्र को सर्प के द्वारा मारने की इच्छा से उस कलश को फेंका था। अब ग का है प्रच्छन्न भाग्यस्य चक्षुषी केन समुन्मीलिते। प्रच्छन्न भाग्य के दोनों आंखें किसके द्वारा खोल दिए गए? गुरुपदेशेन इव बालकस्य वचसा। गुरु के उपदेश के समान बालक के वाणी से उसके दोनों आंखें खुल गए थे। सर्पः कम दष्टवान। सांप ने किसको डसा? दुष्ट बुद्धिम, दुष्ट बुद्धि को डसा। नरः कीदृशीं वृत्तिं समाचरेत। मनुष्य को कैसा व्यवहार करना चाहिए? साधु वृत्तिम यानी सज्जन व्यवहार करना चाहिए। कलश पात शब्देन प्रबुद्धौ दंपति किम अपश्यताम। कलश के गिरने के आवाज से जगे हुए पति पत्नी को क्या दिखाई दिया अथवा उन्होंने क्या देखा? प्रचुर मणिमाणिक्यानाम आभया, बहुत सारे मणि माणिक्य आदि के प्रकाश से भासमानम चमकता हुआ निज गृहम अपना घर अपश्यताम देखा था। तो ये आगे पीछे का हमने प्रश्न से लिया है, उसको मैं नहीं बोल रहा हूं। परद्रव्ये अनासक्ता बुद्धिमती किम न्यवेदयत, परद्रव्य में यानी दूसरों की संपत्ति में अनासक्त बुद्धिमती ने क्या निवेदन किया? नाथ विरम अस्मात् लोभात, हे स्वामी रुक जाओ ऐसे लोभ करने से, ऐसा उसने निवेदन किया था अपने पति को। प्रश्न से इस प्रकार उत्तर बना देंगे। अब हम तृतीय अभ्यास करते हैं। अधोलिखितानि वाक्यानि पठित्वा स्थूल पदम आश्रित्य प्रश्न निर्माणम क्रियताम। नीचे लिखे हुए वाक्य को पढ़ें और बोल्ड किए हुए शब्द को लेकर प्रश्न बनाएं। तो यहां पर विषादम है पहले वाले में, विषादम के स्थान पर किम क्या, त्यक्त्वा त्याग कर, उद्यमः क्रियताम उद्यम करें। अब जलबिंदु निपातेन ये बोल्ड शब्द है तो उसके स्थान पर तृतीया विभक्ति का किम शब्द का के न लगाएंगे। किसके गिरने से धीरे धीरे घड़ा भरता है, ऐसा प्रश्न बनेगा। कृषकस्य क्षेत्रे श्रमम, श्रमम में बोल्ड किया गया है तो श्रमम के स्थान पर किम लिखेंगे। किसान के खेत में क्या करके उसने धन कमाया। धैर्यम आपदाम, आपदाम में बोल्ड किया गया है तो हम कासाम करेंगे। ये आपद शब्द स्त्रीलिंग में होता है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का है। कस्याह कयोः कासाम, ऐसे कासाम बनेगा षष्ठी विभक्ति बहुवचन स्त्रीलिंग में। साधु वृत्तिम इसमें बोल्ड किया गया है। साधु वृत्ति स्त्रीलिंग का शब्द है, वृत्ति शब्द स्त्रीलिंग में होता है। द्वितीय विभक्ति एक वचन में काम करेंगे, स्त्रीलिंग द्वितीय विभक्ति एक वचन में। काम समाचरेत, मनुष्य कैसा व्यवहार करे। मणिनाम यहाँ पर बोल्ड किया गया है तो मणि शब्द पुंलिंग षष्ठी विभक्ति बहुवचन का है, हम भी किम शब्द के षष्ठी विभक्ति बहुवचन में केसाम करेंगे। प्रच्छन्न भाग्य का घर किसकी चमक से चमकता हुआ हो गया। अब चतुर्थ अभ्यास है अधोलिखितान प्रश्नान यथा निर्देशम उत्तरत। नीचे लिखे हुए प्रश्नों का जैसा जैसा निर्देश है वैसा वैसा उत्तर लिखना है। प्रथम प्रश्न को देखते हैं। साधु जन गर्हितम इमं पंथानम त्यजतु भवान। वाक्य अस्मिन इस वाक्य में कर्तृपदम किम, कर्ता पद क्या है? तो भवान यहां पर कर्ता पद है। अहो विचित्रः स्वप्नो मया दृष्टः, अत्र यहाँ पर विशेषण पदम विशेषण शब्द किम अस्ति क्या है? तो विचित्रः यहाँ पर विशेषण है। पतितात् कलशाद बहिः निर्गत्य विषधरः दुष्टबुद्धिं दष्टवान। अस्मिन् वाक्ये इस वाक्य में प्रविश्य प्रवेश करके इति पदस्य इस शब्द का विलोम पदम विपरीतार्थक शब्द किम प्रयुक्तम कौन सा प्रयुक्त हुआ है? निर्गत्य यहाँ पर प्रयुक्त हुआ है। अनेन वचसा प्रतिहतान्तः करणः प्रच्छन्न भाग्यः अचिन्तयत्।
वाक्ये अस्मिन्, इस वाक्य में क्रियापदम किम अस्ति, क्रियापद क्या है? अचिंतयति यहाँ पर क्रियापद है। गृहे तस्य भार्या सपदि समागतं पतिं दृष्ट्वा अपृच्छत्। अत्र यहाँ पर शीघ्रम जल्दी इति पदस्य पर्याय पदम किम प्रयुक्तम, समानार्थक शब्द कौन सा प्रयुक्त हुआ है? सपदि यहाँ पर प्रयुक्त हुआ है। दुष्ट बुद्धि तु तस्य सद्वचनानि तिरस्कृत्य ग्रामाभिमुखं प्राचलत्। अस्मिन् वाक्ये, इस वाक्य में तस्य उसका इति सर्वनाम पदम, यह सर्वनाम पद कस्मै प्रयुक्तम, किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो यहां पर यह प्रच्छन्न भाग्य के लिए प्रयुक्त हुआ है। प्रच्छन्न भाग्याय ऐसा लिखेंगे। विचित्रा खलु दैव गतिः, अत्र विशेष्य पदम किम अस्ति, यहां पर विशेष्य पद कौन सा है? तो दैव गति ही यहां पर विशेष्य पद है। अब पंचम अभ्यास है घटना क्रमानुसारम वाक्यानि पुस्तिकायाम लिखत। घटना के क्रम के अनुसार यानी सीक्वेंस में मिलाकर सभी वाक्य को अपने अभ्यास पुस्तिका में लिखना है। तो मैंने इस प्रकार से मिलाकर लिख दिया है और ये इनकी हिंदी हम यहाँ पर नहीं करेंगे क्योंकि पाठ में इनकी हिंदी हो चुकी है। अब छठा अभ्यास है मंजूषायाम कानिचित विशेषणानि सन्ति। इस नीचे रखे हुए बॉक्स में कुछ विशेषण शब्द हैं। तानि उपयुक्त पात्रेण सह, उनको उपयुक्त पात्र के साथ योजयत जोड़ दो। जैसे यहां पर उदाहरण दिया गया है प्रच्छन्न भाग्य का विशेषण है विद्या परांगमुख, दुष्ट बुद्धि का चौर है चोर, और प्रच्छन्न भाग्य की पत्नी के लिए बुद्धिमती। इसी प्रकार से परिश्रमी, समुपजात विवेक और शांत चित्त प्रच्छन्न भाग्य के विशेषण हैं। दुष्ट बुद्धि के चौर, लोभी, ईर्ष्यालु, कृतघ्न, ये उसके विशेषण हैं। और ये प्रच्छन्न भाग्य की पत्नी के लिए बुद्धिमती, धैर्यवती, लोभ रहिता, अनासक्ता, ये सब विशेषण हैं। इनमें से सभी शब्दों के लगभग अर्थ आपको समझ में आ जाएंगे। कृतघ्न का मतलब होता है उपकार को भूलने वाला, किए गए उपकार को भूलने वाले को कृतघ्न कहा जाता है। अब सप्तम अभ्यास है अधोलिखितानाम नीचे लिखे हुए क स्तंभस्य क स्तंभ के वाक्यांशानाम वाक्य अंशों को ख स्तंभस्य वाक्यांशैः सह ख स्तंभ के वाक्यांश के साथ उचितम संयोजनम कृत्वा उचित योजन करके जोड़कर पुस्तिकायाम लिखत, पुस्तिका में लिखें। यानी ये वाक्य दूसरे वाक्य का समर्थन करने वाले अथवा वाक्य पूर्ण होने वाले वाक्य हैं, दोनों को जोड़कर ऐसे लिखेंगे। आप कॉपी में ऐसे बिल्कुल एरो लगाकर मत लिखिएगा, वाक्य को पूरा बनाकर भी लिख सकते। जैसे मैंने यहां पर बनाया, सखे यदि मां मित्रस्थाने परिगणयसि तर्हि साधुजन गर्हितम पंथानम त्यजतु भवान। ये मित्र, यदि मुझको मित्र मानते हो तो ये सज्जनों के द्वारा निंदित इस मार्ग को त्याग दो। इसी प्रकार से जल बिंदु निपातेन क्रमशः पूर्यते घटः। जल के बूंद बूंद के गिरने से धीरे धीरे घड़ा भरता है। स हल कार्यम कृत्वा श्रमेण प्रभूतम धनम उपार्जितवान। वह जोतने का काम करके धीरे धीरे बहुत सारा धन कमाया। बुद्धिमती सा अवदत अलम चिंतया आपदाम तरणी ही धैर्यम। बुद्धिमती बोली चिंता मत करो, विपत्ति के समय में सहारा यानी नौका धैर्य है। गुरुपदेशेन इव अनेन बालवचसा, गुरु के उपदेश के समान इस बालक के वचन से मम चक्षुषी मेरी आंखें समुन्मीलिते खुल गईं। इस प्रकार से यह सप्तम अभ्यास पूर्ण हो गया। अष्टम अभ्यास है अधोलिखितम कथनम कह कम कथयति। नीचे लिखे हुए कथन को कौन किसको कहता है? तो कथम भवन्तौ सुपथम परित्यज्य कुपथे न गंतुम प्रवृत्तौ, ये वाक्य उद्दंड बालक प्रच्छन्न भाग्य को और दुष्ट बुद्धि को कहता है। सखे साधुजन गर्हितम इमं पंथानम त्यजतु भवान, ये वाक्य प्रच्छन्न भाग्य अपने मित्र दुष्ट बुद्धि को कहता है। इदानीं विषादम त्यक्त्वा उद्यमः क्रियताम, शोक को त्याग कर परिश्रम करें, ऐसा प्रच्छन्न भाग्य की पत्नी प्रच्छन्न भाग्य को कहती है। अहो विचित्रः स्वप्नो मया दृष्ट, ये प्रच्छन्न भाग्य अपनी पत्नी को बोलता है। नाथ विरम अस्मात् लोभात्, हे स्वामी इस लोभ से रुक जाओ, इस लोभ को त्याग दो, ऐसा प्रच्छन्न भाग्य की पत्नी प्रच्छन्न भाग्य को कहती है। ये आठवां अभ्यास हो गया है। मणिका में अभ्यासों की बाढ़ है, आप लोगों को सबको पता है। 9 10 11 12 तो आराम से होते हैं, तो नौवां अभ्यास है ये। आराम से दिल थाम कर बैठिए। मंजुषायाः समुचित पदानां चयनं कृत्वा अधोदत्त शब्दानां त्रयः पर्याया दीयन्ताम्। यहाँ पर बॉक्स में मंजूषा में कई सारे शब्द रखे गए हैं, नीचे उनके समानार्थक शब्दों को लिखने के लिए खाली स्थान दिया गया है। किसका कौन सा पर्यायवाची शब्द है उसको नीचे लिखना है। जैसे देखो मैंने यहाँ पर लिख दिया है, रात्रि का है निशा, रजनी, सरवरी, धन का है अर्थ, द्रविणम, वित्तम, सर्प का है भुजगः, अहिः, विषधर, दृष्ट्वा देख कर का है प्रेक्ष, विलोक्य और वीक्ष, नेत्रम आंख का है चक्षुः, लोचनम, अक्षि, और त्यक्त्वा त्याग कर इसका है परित्यज्य, हित्वा, विहाय, गृहम का है निकेतनम, सदनम, गेहम। तो ये नौवां हो गया। दसवां देखिए, उदाहरणानुसारम समस्तैः पदैः वाक्यानि पूरयत। उदाहरण को देखकर समास के द्वारा खाली स्थान को पूर्ण करें। जैसे क्लेशानाम परंपरा, इसमें हम समास बनाकर लिखेंगे तो बनेगा क्लेश परंपरा। गुरोः उपदेश, ये बन जाएगा गुरुपदेश। परेशाम द्रव्ये, इस विग्रह वाक्य का बनेगा समस्त पद परद्रव्ये। कलशस्य पातेन, इस विग्रह का कलश पातेन समास बनेगा उसी प्रकार से विद्यायाः परांगमुख विद्या परांगमुख बन जाएगा, साधूनाम वृत्तिम साधुवृत्तिम बन जाएगा, रवेः किरणाः रवि किरणाः और गृहस्य अभ्यंतरे गृहाभ्यंतरे बन जाएगा। अब ग्यारहवां अभ्यास देखें। अधोलिखित वाक्येषु नीचे लिखे हुए वाक्यों में स्थूलाक्षर पदानाम मोटे यानी बोल्ड किए गए शब्दों के प्रसंगानुसारम उचितम अर्थम चित्वा लिखत। प्रसंग के अनुसार उचित अर्थ को चुनकर लिखना है। यहाँ पर कई सारे अर्थ दिए गए हैं, प्रसंग अनुसार कई अर्थ हो भी सकते हैं इस शब्द के। जैसे अंडरलाइन किया गया यहाँ पर है प्रकल्प्य, इसका रचयित्वा सबसे उचित अर्थ है इस कथा के प्रसंग में। उसी प्रकार आभय का है प्रकाशेन, तरणी ही यहाँ पर नौका के अर्थ में आया है इस कथा में। झटिति यानी सहसा, यद्यपि शीघ्रम भी हो सकता है इसका, किंतु सहसा यहाँ पर बहुत नजदीक का अर्थ है, क्योंकि प्रसंग के अनुसार बिन विचारे बिना सोचे वो चोर वहां खेत में कलश खोजने के लिए गया था, तो ये सहसा यहाँ पर उचित अर्थ रहेगा। उसी प्रकार से विषादम त्यक्त्वा उद्यमः, उद्यम का यहाँ पर सबसे उचित अर्थ रहेगा परिश्रम। यद्यपि प्रयत्न भी हो सकता है, किंतु कथा के आलोक में यदि कहें तो परिश्रम सबसे नजदीक का अर्थ लगता है मुझे। अगर आपको इससे अलग कोई अर्थ लगता है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, चर्चा करेंगे। चर्चा करने में क्या है, तो बहुत अच्छा लगेगा, आप लोग कमेंट करके बताएं। बहुत खुशी होती है, परिवार बढ़ रहा है। लाइक करने के लिए रिमाइंड करवाना चाहूंगा, आप लोगों के लाइक और कमेंट को देखकर बहुत खुशी होती है।